नमस्कार मैं हुआ शुवाने बिहारी नियूज में आपका स्वागत है सापता है क्रोजगार समाचार में आज हम बात करेंगे BPC, PRD Bihar, BEL, Indian Navy, Currency Note Price, Sale, SBI, RRC WCR और हिंदुस्तान कॉपर के द्वारा निकाली गई रिक्तियों के बारे में सबसे पहले हम बात करेंगे Bihar Public Service Commission, BPC के द्वारा निकाली गई रिक्तियों के बारे में पोस्ट का नाम है Drug Inspector, चोचल नमडों vacancies की बात करें तो यहाँ पर कुल 55 पदों पर आविदन की मांग की गई साक्षे की योगता की बात करें तो Bachelor Degree in Pharmacy और Pharmaceutical Sciences और Medicine with Specialization in Clinical Pharmacology और Microbiology होना आनिवार है वही experience यानि अनभव की बात करें तो यहाँ डेर सिल्ले करके तीन वर्ष तक का working experience required in relevant job इसी जॉब में आपको working experience डेर से तीन साल का होना आनिवार है वही आयू सिमा की बात करें तो यहाँ 21 सिल्ले करके 37 वर्ष तक के अव्यर्थी यहाँ आविदन कर सकते हैं साथ ही आपको यहाँ आयू सिमा में जूट दी जाए वही अनिय अस्टेट के female और male candidate के लिए 750 रुपे निर्धारित किये गए हैं आविदन करने की अंतिम तारिक 16 दिसंबर 22 है ओफिशिल विबसाइट के बात करें तो आप bpac.bih.nic.in पर जाकर विस्तरी तुजानकारी प्राप्त कर सकते हैं नमबर दो पर हम बात करेंगे बिहार पंचायती राज डेपार्टमेंट पचना के दौरा निकाली गई रिक्टियों के बारे में पोस्ट का नाम है अस्टेक्ट क्वालिटी मैनिजर, डिस्ट्रिक क्वालिटी मॉनिटर, टोटल नमबर वेकेंसी की बात करें तो यहाँ पर कुल 101 पदो पर आवेदन की मांग की गई है eligibility criteria की बात करें तो retired executive engineer और senior executive engineers are eligible यानि कि ये लोग eligible हैं इस form को भरने के लिए वहीं आवेदन करने किती थी किस December 2022 नरधारी थे official website की बात करें तो state.bih.gov.in या बिहार PRD पर जाकर आप विस्तरित जानकारी प्राप्त कर सकते हैं नमबर तीन पर हम बात करेंगे भारत electronics limited bail के द्वारे निकाली गए रिक्तियों के बारे पोस्ट का नाम है project engineer और trainee engineer टोटल नमबरो vacancies की बात करें तो यहाँ पर कुल 260 बद उपर आवेदन की मांग की गई है section की योग गिता BE या BTEC या BAC in relevant discipline with 55% marks एज लिमीट की बात करें तो अपर एज लिमीट for project engineer 32 years project engineer के लिए उपरी आयूसी मां 32 वर्ष निर्धारित की गई है वहीं trainee engineer के लिए उपरी आयूसी मां 28 वर्ष निर्धारित की गई है यहाँ as relaxation extra दिया जाएगा आविदन शुल्क के बात करें तो यहाँ trainee engineer के लिए unreserved OBC EWS के लिए 117 रुपे SC STP WBD के लिए कोई आविदन शुल्क नहीं लिए जाएंगे वहीं project engineer pad के लिए unreserved OBC EWS से 472 रुपे SC STP WBD से कोई आविदन शुल्क नहीं लिए जाएंगे आविदन कर्णी की अंतिम तारिक 14 December 2022 है ओफिशल विबसाइट की बात करें तो बेल इंडिया.in पर जाकर आप विस्तरित जानकारी प्राप्ट कर सकते हैं नंबर चार पर हम बात करेंगे इंडियन नेवी की दौरा निकाली गई रिख्तियों के बारे में पोस्ट का नाम है अगनिवीर, only 4 unmarried male and female candidates टोटल नमर और वेकिंसी की बात करें तो यहाँ पर कुल 1400 पदों पर आवेदन की मांगी गई है वही सैक्षिन की योगता, 10 प्लस 2 examination with maths and physics at least one of these subjects, chemistry या biology या computer sciences and good physical standard of height, weight and chest होना अनिवार है आई उसीमा की बात करें तो यहाँ उमिदवार का जौन में 1 मई 2002 से ले करके 11 October 2005 के बीच होना चाहिए वहीं आवेदन शूल की बात करें तो यहाँ आवेदन करने के लिए आप से 550 रुपेली है जाएंगे वहीं आवेदन करने के अंतिम तारिक 17 December 2022 निर्धारित है अफिशिल वेब साइट के बात करें तो www.indiannavy.nic.in पर जाकर आप विस्तरी तुजानकारी प्राप्त कर सकते हैं नमबर पास पर हम बात करेंगे Currency Note Price नाशिक रोड महरास्ट्रा के द्वारा निकाली गई रिक्तियों के बारे में पोस्ट का नाम है Supervisor Junior Technician Total number of vacancies के बात करें तो यहां पर कुल 125 पदो पर आवेदन की मांगी गई है Sectionary की योग गता के बात करें तो degree या diploma या ITI in relevant trade होना आनिवाज़े है IUCMA के बात करें तो यहां नियूंतम 18 वर्ष निर्धारित है अधिक्तम IUCMA for junior technician के लिए 25 वर्ष वहीं अधिक्तम IUCMA for supervisor 30 वर्ष निर्धारित की गई है वहीं आवेदन शुल की बात करें तो अन्रिजर्व या EWS या OBC के लिए 600 रुपे SCSTPWD के लिए 200 रुपे निर्धारित की गई है आवेदन करने की अंतिम तारिक 16 अधिसमर 2022 है Official website की बात करें तो cnpnashuk.spmcil.com पर जाकर आप विस्तरी तुजानकारी प्राप्त कर सकते हैं No.6 पर हम बात करेंगे Still Authority of India Limited सेल के दौरा निकली गई रिक्तियों के बारे में Post का नाव है Management Training Total number of vacancies की बात करें तो यहां पर कुल 56 पदों पर आवेदन की मांग की गई है Section की योगता, Graduation या BE, या BTEC, या MBA, या PZ, Diploma, या CA, या CMA, या ICWA With 60% marks in relevant discipline होना निवार है IOC मा की बात करें तो अधिक्तम 28 वर्ष निर्धारित की गई है आवेदन शुल की बात करें तो अन्रिजर्ड या OBC या EWS के लिए 700 रूप SC, ST, PWD, EXSM या Departmental Candidates के लिए 200 रूपे निर्धारित कीए गया है आवेदन करने के अंतिम तारिक 18 December 2022 है Official website की बात करें तो www.sale.co.in पर जाकर आप विवस्तरी तुच्रानकारी प्राप्त कर सकते हैं Number 7 पर हम बात करेंगे Stage Bank of India, SBI के दोरा निकाली गई रिखतियों के बारे में Post का नाम है Space List, Cater Officer या Credit Analyst Manager Total Number of Vacancies की बात करें तो यहाँ पर कूल 55 पदो पर आवेदन की मांग की गई है Sectionary की योगता, Graduation in Any Discipline and Full-Time MBA Finance या PZDBA या PZDBM या MMS Finance या CA या CFA या ICWA होना आनिवार है वहीं इसके साथ ही 3 साल का Working Experience भी होना आनिवार है IUCMA की बात करें तो 25 से ले करके 35 वर्ष तक के अव्यर्थी यहाँ आवेदन कर सकते हैं वहीं आवेदन शुल्क की बात करें तो Unreserved या EWS या OBC के लिए 750 रुपे SC, STP, WD के लिए कोई आवेदन शुल्क नहीं लिए जाएंगे आवेदन करने के अंतिम तारिक 12 दिसंबर 2022 है Official विबसाइट की बात करें तो sbi.co.in पर जाकर आप विस्तरी तुज़ानकारी प्राप्त कर सकते हैं नमबर आज पर हम बात करेंगे हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेट के द्वारा निकाली गई रिक्तियों के बारे में पोस्ट का नाम है अप्रेंटिस, टोटल नमर वेकिंसी की बात करें तो यहां पर कुल 290 पदों पर आवेदन की मांग की गई है सैक्शन की योगता की बात करें तो क्लास टेंथ या आई टी आई इन रिलिवेंच ट्रेड होना निवारे है आई सीमा की बात करें तो नियूंतम 18 वर्ष और अधिकतम 30 वर्ष निरधारित है आवेदन चुल की बात करें तो यहां कोई आवेदन चुलक नहीं लगेगा आवेदन करनी के अंतिन तारिक 12 देसंबर 2022 है वह यह ओफिशल वेबसाइट की बात करें तो www.hindustancopper.com पर जाकर आव विस्त दिजानकारी प्राप्त कर सकते हैं नंबर 9 पे हम बात करेंगे railway recruitment sale, west central railway, जबलपूर के दौरा निकाली गई रिखतियों के बारे में पोस्ट का नाम है trade apprentice, total number of vacancies की बात करें तो यहां पर कुल 2521 सिपद उपर आवेदन की मांग की गई है education qualification की बात करें तो matriculation pass with 50% marks and ITI और equivalent trade certificate या NCVT certificate in relevant trade होना आनिवार है वहीं आई उसी मां की बात करें तो पंदरों sale ले करके 24 वोश्ट तक क्या व्यर्थी आवेदन कर सकते हैं education fee की बात करें तो और रिजर्ड या OBC या EWS के लिए सौर पे SC या ST या PH के लिए कोई आवेदन शुल्क नहीं लगेंगे all category fee मिल के लिए no fee यानि की कोई आवेदन शुल्क नहीं लिए जाएंगे आवेदन करने की अंतिक तारिक 17 दिसंबर 2022 है official website की बात करें तो wcerindianrailways.gov.in पर जाकर आप विस्तरी तुचानकारी प्राप्त कर सकते हैं आज के रोजगार समाचार में बस इतना ही रोजगार समाचार से जुरे रहने के लिए देखते रहें बिहारी न्यूस धन्यवाद